नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बहुत बहुत स्वागत है आपका jan ki baat में। देखिए, jan ki baat में आज हम देश में बढ़ते कोरोना को लेकर बात करेंगे। देश में कोरोना की लहर एक बार फिर से तेज होती नजर आ रही है। देश में इसे दूसरी लहर कही जा रही है, क्योंकि देखिए पिछले साल की बात की जाए तो पिछले साल इतनी जल्दी मामले बढ़ते हुए नहीं दिखे थे जितनी जल्दी कोरोना के मामले इस बार बढ़ते जा रहे हैं। क्योंकि देखिए मार्च का समय था, पिछले साल मार्च में कोरोना के मामले बढ़ने शुरू हुए थे, पाँच सौ या हजार की संख्या में नहीं पहुंचे थे, पाँच सौ की संख्या में थे, हजार तक पहुंचने में समय लग गया था। लेकिन आज स्थिति ऐसी हो गई है, एक साल बाद ऐसी स्थिति बन गई है कि अब पिछले चौबीस घंटे में एक लाख के करीब मामले जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, वो आ रहे हैं। और इसका वजह देखिए कुछ नहीं है, वो यही है कि लोगों की लापरवाही, लोगों की लापरवाही ही वजह बन रही है देश में बढ़ते कोरोना की। हालांकि देखिए वैक्सीनेशन अभियान भी लगातार चलाया जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कोरोना पर काबू पाने में हम कहीं ना कहीं साबित नहीं हो पा रहे हैं सही, क्योंकि स्थिति ऐसी बनती जा रही है। इसीलिए देखिए तमाम राज्य सरकारों को फैसला लेना पड़ रहा है। तमाम नियम और गाइडलाइंस जो हैं राज्य सरकार की तरफ से अलग अलग बनाए जा रहे हैं। कितनी जगह, कितने राज्य ऐसे हैं जहां पर नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है और कितने राज्य ऐसे हैं जहां पर सैटरडे संडे या फिर लॉकडाउन, संपूर्ण लॉकडाउन जो है वो देखिए लगातार स्थिति जो हो रही है देश में खराब होती नजर आ रही है। काजोल जुड़ गई है मेरे साथ। काजोल, कल आप दिल्ली में गई थी ग्राउंड जीरो पर, कैसी स्थिति आपको देखने को मिली? पुलिस प्रशासन की क्या तैयारी थी नाइट कर्फ्यू को लेकर?
देखिए पारुल, अगर दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में पुलिस प्रशासन की जो तैयारी थी वो पूरी तरह से चौकस थी। हमने पूरा जायजा लिया था रात में, क्योंकि दस बजे के बाद नाइट कर्फ्यू का समय है, रात दस बजे से शुरू होकर सुबह पांच बजे तक।
जी
तो पुलिस खुद मॉनिटरिंग कर रही है, चाहे वो एस एच ओ हो चाहे वो डी सी पी हो, खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जगह जगह पर जा रहे हैं और देख रहे हैं कि लोग कोरोना को लेकर कितना ज्यादा सक्रिय हैं, क्योंकि लापरवाही की वजह से मामले इतने ज्यादा आ रहे हैं। अगर हम शायद एक दो महीना और ज्यादा सलीके से रहते, मास्क लगाकर रहते, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते, तो शायद इतनी जो पैनिक स्थिति अभी आ गई है, ऐसी पैनिक स्थिति ना होती।
जी
लेकिन हाँ, कुछ जगहों पर हमने देखा था कि लोग लापरवाह दिखाई दे रहे थे, शायद कुछ लोगों में नाइट कर्फ्यू का डर नहीं था, या फिर जो कानूनी कार्रवाई उनके विरुद्ध होती है उसका भी डर नहीं था। हालांकि उस दौरान पुलिस ने समझाया, उससे पहले दो घंटे पहले ही लगातार हाउस चेक की जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, देखिए नाइट कर्फ्यू का डर नहीं था, लोगों के अंदर ये लापरवाही वजह है, लोगों के अंदर कोरोना का डर भी जो है वो खत्म हो गया। यही वजह है कि आज एक बार स्थिति ऐसी पैदा हो गई है कि हो सकता है आने वाले समय में लॉकडाउन जो है लगा दिया जाए।
हम्म।
देखिए काजोल, आप ग्राउंड जीरो पर गई थी, दिल्ली में मौजूद थी, एस एस सी जी डी का मुद्दा हम लगातार उठाते हैं, आप उनके बीच भी गई थी, वो लोग कैसे रह रहे हैं?
जी
क्योंकि देखिए रहने की उनके पास व्यवस्था नहीं है, ये लोग नाइट कर्फ्यू में कहाँ जाते हैं, किस तरह से ये लोग रह रहे हैं?
देखिए मैडम, अगर एस एस सी जी डी constable दो हज़ार अठारह की बात की जाए, उन अभ्यर्थियों की जो लगातार पिछले तीन महीने से दिल्ली की सड़कों पर हैं, लगातार अपनी हक की लड़ाई के लिए लड़ रहे हैं, उनकी बात अगर इस नाइट कर्फ्यू में की जाए तो उनसे जब हमने बात की तो उनका ये कहना था कि देखिए मैडम, हमें नहीं पता हम कहाँ जाएंगे, कहाँ सोएंगे।
जी
हालांकि उनका ये कहना था कि जो जिस पार्क में वो फिलहाल पूरा दिन गुजारते हैं उसी पार्क में वो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ सो जाएंगे। अगर पुलिस आती है तो फिर हम पुलिस से पूछेंगे कि हम कहाँ जाएं, क्योंकि हमारे लिए रहने खाने के लिए कोई जगह तो है नहीं है, हम कहीं और नहीं जा सकते हैं।
जी
अ, अगर इन स्टूडेंट्स की बात की जाए तो ये अभ्यर्थी पूरी तरह से कोरोना की जो गाइडलाइंस है उन्हें फॉलो कर रहे हैं, मास्क लगा कर जाते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बैठते हैं और इसके साथ ही पूरे शांतिपूर्वक तरीके से इनका आंदोलन जो है इतने दिनों से चला आ रहा है, लेकिन उसके बाद भी इनकी सुनवाई नहीं हो रही है और आगे नहीं पता पारुल, जिस तरह से लगातार आप स्थिति बता रही है, कल तक तो दिल्ली में ही नाइट कर्फ्यू की बात हो रही थी, आज यू पी के पांच जिलों में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है।
जी
नोएडा नोएडा में नाइट कर्फ्यू मतलब बहुत बड़ी बात है।
जी
दस बजे के बाद आप दिल्ली नहीं जा सकते, दिल्ली से नोएडा नहीं आ सकते, नोएडा में आप कहीं घूम फिर नहीं सकते हैं, तमाम दुकानें, तमाम मॉल, सब चीजें बंद हो जाएंगी। ऐसे में स्थिति बहुत ज्यादा पैनिक होने जा रही है और डर अब लॉकडाउन का लगता हुआ नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल काजोल, काजोल आप नोएडा की बात कर रही हैं और देखिए जब नोएडा में आज नाइट कर्फ्यू का ऐलान किया गया तो देखिए स्थिति एक बार फिर से पिछले साल जैसी बनती नजर आ रही है। लोगों के मन में ये डर उठ गया है, ये डर बैठ गया लोगों के मन में कि हो सकता है आने वाले दिनों में संपूर्ण लॉकडाउन लग जाए, तो दुकानों पे एक बार भीड़ फिर से देखी जा रही है। काजोल।
बिल्कुल पारुल, दुकानों पर भीड़ इसलिए है क्योंकि लोग समझ नहीं पा रहे। देखिए, एक बहुत बड़ी महामारी अगर मैं कहूँ कोरोना को, तो उसके बाद लोगों ने इसे झेला है, लोग इससे निकले हैं, उभरे हैं। कुछ ऐसे हैं जो कोरोना पॉजिटिव होकर ठीक हुए हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनको वैक्सीन भी लग चुकी है उसके बावजूद भी पॉजिटिव हो रहे हैं।
जी।
तो लोगों के मन में डर है एक कि अगर लॉकडाउन लगता है तो इस बार की स्थिति बिल्कुल अलग हो जाएगी। देश वैसे ही इकोनॉमिक स्तर पर बहुत नीचे चल रहा है, जी डी पी बहुत ज्यादा नीचे जा रही है, तो ऐसे में अब लोग अगर आर्थिक स्थिति से जूझते हैं तो उनके पास ऑप्शन कुछ नहीं रह जाता है। इसलिए सामान आगे मिले ना मिले, शॉर्टेज ना पड़ जाए। हालांकि सरकार की तरफ से लगातार लोगों को जागरूक किया जाता है कि शॉर्टेज किसी चीज की नहीं होने वाली, आप सामान को इकट्ठा ना खरीदे, क्योंकि जो दूसरे लोग हैं उन तक वो सामान नहीं पहुंच पाएगा।
जी।
लेकिन लोग हैं, लोगों में डर है, इस वजह से लोग ऐसी स्थिति उत्पन्न कर देते हैं। पारुल, कल जब मैं ग्राउंड जीरो पर गई थी, मैंने कुछ स्थिति ऐसी देखी थी लोगों की, जो मजदूर लोग थे वो बड़े बड़े बैग्स लेकर ना वो जाने की कोशिश कर रहे थे, वहां से रवाना हो रहे थे।
जी जी बिल्कुल
ऐसी तस्वीरें कई रेलवे स्टेशन से भी आ रही हैं पारुल, उनके मन में डर है।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, आज आना आनंद विहार से भी ऐसी ही तस्वीर सामने आई।
जी जी जी
मैंने कई जगह पे ऐसी तस्वीर देखी कि मजदूर जो है इसी डर से अब वापस जा रहे हैं कि अगर फिर से लॉकडाउन लग गया तो हो सकता है पिछले साल जिस तरह से वो फंस गए थे इस साल भी कहीं वो फंस ना जाए, इसी डर से वो लोग अपने अपने घर जाने लगे हैं।
बिल्कुल पारुल, डर है क्योंकि पिछले साल की स्थिति आपने देखा था, बहुत ही दयनीय स्थिति थी, लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं उनकी कहानियां सुनकर। कई ऐसी औरतें थी जो गर्भवती थी और रास्ते में उन्होंने अपने बच्चे को जन्म दिया, तो वो स्थिति बहुत खराब थी।
जी बिल्कुल।
बारह सौ किलोमीटर, दो हज़ार किलोमीटर लोग पैदल चले हैं, साइकिल चला के गए हैं, पैरों में छाले पड़ गए, लेकिन अपने घर जाकर उन्होंने सुकून लिया। लेकिन जब आर्थिक स्थिति से जूझे तो वापस शहरों का रुख कर लिया, लेकिन एक बार फिर से उन्हें लग रहा है कि लॉकडाउन लग सकता है तो वापस अपने घरों का रुख कर रहे हैं। ऐसे में उन्हें समझाने की जरूरत है। देखिए, अगर पारुल पूर्ण लॉकडाउन लगता है, अभी सरकार की तरफ से ऐसी कोई जिक्र नहीं है, ऐसी कोई सुगबुगाहट नहीं है, लेकिन मिनी लॉकडाउन जैसी चीजें सामने आ रही हैं और जिस तरह की स्थिति है उसके बाद अगर सरकार कदम उठाती है तो मजदूरों के पास कोई ऑप्शन नहीं है।
जी
लेकिन जो पिछली बार हुआ, क्योंकि कुछ चीजें थी, देखिए भारत सरकार ने बहुत अच्छे तरीके से कोरोना पर अगर हम देखें तो काम किया, लेकिन एक स्थिति जिस पर लगातार सवाल खड़ा कर रहा था विपक्ष भी और आम जनता भी, कि मजदूरों को जब वो पैदल जा रहे थे उससे पहले उन्हें क्यों आगाह नहीं किया गया लॉकडाउन से पहले, वो पहले अपने घर पहुंच जाते।
जी जी
तो हो सकता है कि इस बार सिस्टमैटिक तरीके से सारी चीजें हों। अगर सरकार लॉकडाउन लगाती भी है तो हो सकता है कि पहले ही आगाह कर दिया जाए, ताकि जो लोग दूसरे शहरों से अगर ग्रामीण ग्रामीण जगहों से शहरी इलाकों में आए हैं काम के सिलसिले में, वो अपने घर चले जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, देखिए सिस्टमेटिक तरीके से आप चीजें करने की बात कर रही हैं, लेकिन मुझे लगता है इस बार लोगों को भरोसा सरकार पर नहीं है, इसीलिए लोग अपने फैसले खुद ले रहे हैं। इससे पहले सरकार किसी एक नतीजे पर पहुंच जाए, लोग अपने किसी भी चीज की देर नहीं कर रहे, इसीलिए पहले फैसले ले रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
देखिए काजोल, आज अभी देखिए पांच से दस मिनट का समय बचा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुख्यमंत्रियों के साथ भी बैठक है। क्या लगता है आपको किस बारे में चर्चा होगी?
जी।
क्या नतीजा एक बार फिर से लॉकडाउन की तरफ बढ़ता हुआ नजर आएगा?
देखिए पारुल, जिस तरह से राज्य सरकारें जो है लगातार मिनी लॉकडाउन, नाइट कर्फ्यू का हवाला दे रही है और ऐसी चीजें हमें देखने के लिए मिल रही है, दिल्ली में भी, महाराष्ट्र में भी, एम पी में भी, उत्तर प्रदेश में भी, क्योंकि कोरोना के मामले यहाँ पर बहुत ज्यादा आ रहे हैं।
जी
लेकिन पारुल, कोई भी मुख्यमंत्री ये साफ नहीं कह रहा है कि वो अपने राज्य में लॉकडाउन लगाने के लिए राजी है। देखिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री ये कह चुके हैं कि लॉकडाउन कोई विकल्प नहीं है, हमें लोगों को जागरूक करना है, लोगों को सावधान करना है।
जी
आज अगर जो बैठक होने जा रही है मुख्यमंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, तो उसमें यही होगा, जहां तक हम स्थिति को देख पा रहे हैं कि आप छोटे छोटे मिनी लॉकडाउन लगाइए, वीकेंड लॉकडाउन लगाइए, नाइट कर्फ्यू का सहारा लीजिए, लोगों को जितना हो सके उतना जागरूक कीजिए, क्योंकि कुछ जगह पर पारुल कुछ ऐसे सेंटर्स हैं जहां पर वैक्सीन की भी कमी देखी गई है। लोग शिकायत कर रहे हैं कि उन सेंटर्स पर वैक्सीन नहीं है, तो प्रॉपर वैक्सीन मिले, लोगों में ये भरोसा जाए कि वैक्सीन है, और लोगों को जागरूक करना सबसे ज्यादा जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
छोटी-छोटी चीजों से शायद लोग सबक लें, क्योंकि आ, अगर पिछले साल की अगर हम बात करें तो लोगों का जीवन जो है ना पारुल वो बंद गया था लॉकडाउन में।
जी बिल्कुल।
लोगों ने आ, कहीं ना कहीं एक नया जीवन शुरू किया है और वो नहीं चाहते कि एक बार फिर से उनकी आजादी पर पाबंदी लगे, इसलिए ये छोटी-छोटी चीजों से लोग शायद जागरूक हों। इन्हीं सब चीजों पर प्रधानमंत्री चर्चा कर सकते हैं। बेड की संख्या कैसे हॉस्पिटल्स में बढ़ाई जाए, हॉस्पिटल्स कैसे और बढ़ाए जाए, क्योंकि अब एक लाख से मामले ज्यादा आ रहे हैं। खुद एम्स के डॉक्टर ये कह रहे हैं कि ये जो स्थिति है कोरोना की वो दूसरी लहर है और इस बार जो कोरोना है वो और ज्यादा ताकतवर होकर आया है।
बिल्कुल
इसका नया वेरिएंट जो है वो देखने के लिए मिला है। कई स्टडीज में पाया गया है कि इंडियन वेरिएंट भी आ गया है। इंडियन वेरिएंट आप पारुल समझ सकती हैं, अफ्रीकन वेरिएंट आया, उसके बाद यू के वेरिएंट आया, अब इंडियन वेरिएंट, यानी कि जो India में हुआ है कोरोना और India से ही फैल रहा है।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, यू के वेरिएंट आया, फिर साउथ अफ्रीका का वेरिएंट आया।
जी
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, और देखिए यही नतीजा है कि अब राज्य सरकारों को सख्ती बरतनी पड़ रही है। लेकिन काजोल देखिए, जिस तरह से कई जगह महाराष्ट्र की मैं बात करूं, देखिए महाराष्ट्र से जो मामले आ रहे हैं वो हैरान करने वाले हैं, और हैरान करने वाले इसलिए हैं कि क्योंकि देखिए दुनिया में महाराष्ट्र में तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र है।
बिल्कुल
दुनिया में देखिए, देश में नहीं दुनिया में महाराष्ट्र तीसरे नंबर में है पर है सबसे ज्यादा केसेस आने में, और इसीलिए देखिए वहां पर सख्ती जो है वो ज्यादा बरतती जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन काजोल देखिए, कहीं ना कहीं हम सैटरडे संडे लॉकडाउन लगा रहे हैं, राज्य सरकार लगा रही है Saturday Sunday lockdown, night curfew लगा रही है, लेकिन क्या कहीं ना कहीं इससे मामले कम होंगे?
हम्म, हम्म।
क्योंकि देखिए कम होते अभी नजर नहीं आ रहे हैं। नाइट कर्फ्यू भले ही लगा दिया गया है, महाराष्ट्र हो, दिल्ली हो, यू पी हो, कई जिलों में लगा दिया गया है, लेकिन फिर भी नतीजे कम होते नजर नहीं आ रहे हैं।
जी
क्या ये सही तरीका है या फिर कुछ और विकल्प जो है वो करना चाहिए?
पास यही है कि हमें सावधानी सबसे ज्यादा बरतनी है, हमें सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है, हमें मास्क लगाना है। जो डर है, देखिए हमें कोरोना से डरना नहीं है, हमें उससे लड़ना है और लड़ने के लिए हमें सावधानी बरतनी बेहद जरूरी है।
जी
हमें लोगों दूसरों को दूसरों को समझाए से कोई चीज लागू ना हो तब तक चीजें।
बिल्कुल। काजोल, आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच पा रही है।
जी पारुल, क्या मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक?
जी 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 बोलिए।
पारुल देखिए, हमारे देश की विडंबना है कि कोई चीज अगर सख्ताई से ना की जाए तो उस चीज को लोग सीरियस नहीं लेते हैं। अब जो सीरियसनेस है ना लोगों की, वो कहीं ना कहीं कम हो गई।
बिल्कुल
मैं ये नहीं कह रही कि सभी लोग एक जैसे हैं, कुछ लोग हैं जो इस चीज को समझते हैं, लेकिन एक बड़ा तबका ऐसा है जो इस चीज को नहीं समझ पा रहा है। तो लोगों को सबसे पहले ये समझना है कि हमारे लिए कितना घातक है।
अगर ऐसा ही रहा तो हमारी हेल्थ पर तो असर पड़ेगा ही पारुल, इससे ज्यादा हमारे देश पर असर पड़ेगा। आज मैंने कुछ स्टडीज देखी, कुछ पढ़ा, उसमें साफ तौर पर ये नजर आ रहा है कि देश जो है वो नब्बे परसेंट कर्ज में डूब गया है।
जी बिल्कुल।
अंदाजा आप लगा सकती हैं कि ये कर्ज जब हम उतार पाएंगे, जब हम अपने आगे और कारोबार को बढ़ा पाएंगे, हमारे जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ावा दे पाएंगे, हमारा आयात निर्यात ज्यादा हो पाएगा, तब जाकर हम इस कर्ज को खत्म कर सकते हैं।
जी
तो स्थिति बहुत गंभीर है। और ऑप्शन की बात अगर आप कर रही थी कि मिनी लॉकडाउन या नाइट कर्फ्यू ऑप्शन है, देखिए सख्ताई करनी पड़ेगी सख्त, क्योंकि लोगों को नहीं समझ में आ रहा है। बहुत जागरूकता अभियान चले चलाए जा रहे हैं। लोग ये सोच रहे हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि लोग हवाला देते हैं चुनाव का। पारुल, चुनाव एक बहुत बड़ी समस्या इस बार बन गई है। लोग हवाला देते हैं कि चुनाव में, रैलियों में कोरोना नहीं होता है, हम कहीं जाते हैं तो कोरोना हो जाता है।
जी
और बिल्कुल आम जनता इसे समझती है और आम जनता का ये गुस्सा होना या फिर सवाल उठाना लाजमी भी है कि बंगाल में बंगाल का कहीं जिक्र नहीं हो रहा है, सिर्फ वहां के चुनाव का जिक्र हो रहा है।
बिल्कुल
वहां के वहां क्या कोरोना नहीं है या कोरोना खत्म हो गया? केरल में कोरोना नहीं है, तमिलनाडु में कोरोना नहीं है, पुडुचेरी में कोरोना नहीं है, क्या वहां कोरोना जाने से डर रहा है या कोरोना वहां पर नहीं जाता है या वो नेताओं से डर रहा है? ये चीजें, ये सवाल सोशल मीडिया के हैं, मेरे नहीं है पारुल, ये सवाल सोशल मीडिया पे, क्योंकि आज मैंने थोड़ा पढ़ा है और देखा है।
बिल्कुल बिल्कुल काजोल, हर रोज हम हर रोज हम इसी तरह की पोस्ट देखते हैं और जब भी हम एस एस सी जी डी के अभ्यर्थियों के बीच भी जाते हैं उनके भी यही सवाल होते हैं कि क्या कोरोना सिर्फ दिल्ली में है, क्या कोरोना सिर्फ हमारे बीच है, क्या कोरोना बंगाल में नहीं है या जहां पर इलेक्शन हो रहे हैं तमिलनाडु में, केरला में नहीं है।
जी जी
ये तमाम सवाल हैं जो आम लोग उठा रहे हैं, उठाना भी लाजमी है क्योंकि देखिए एक तरफ आप सख्ती इतनी ज्यादा बरत रहे हैं कि आप अकेली गाड़ी में चलने वाले इंसान को भी मास्क लगाने की सलाह दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप जी बिल्कुल और दूसरी तरफ आप हजारों की संख्या में रैलियां कर रहे हैं तो वहां पर कोरोना की बात नहीं की जाती।
बिल्कुल, मास्क लगाना जरूरी है, बिल्कुल।
तो चलिए काजोल, हमेशा जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए देश में एक बार स्थिति जो है वो फिर से ज्यादा खतरनाक होती नजर आ रही है और इसीलिए देखिए हालात एक बार फिर से पिछले साल जैसे हो गए हैं कि अस्पतालों में मरीजों के एडमिट होने के लिए बेड तक की संख्या कम होती नजर आ रही है। शमशान घाट की बात करें तो वहां लंबी लंबी लाइनें लगी नजर आती हैं। एक बार फिर से तस्वीरें वैसी आने लगी हैं जैसी पिछले साल आ रही थी। इसीलिए देखिए लापरवाही नहीं बरतनी है, सरकार के बनाए गए तमाम नियमों का पालन करना है, तभी हम कोरोना पर जीत पा सकेंगे। साथ ही साथ प्रिकॉशन लेने की भी बहुत ज्यादा जरूरत है। और देखिए एक बार फिर से मैं यही कहना चाहूंगी, वो लोग निश्चिंत होकर ना बैठे जिन लोगों ने वैक्सीन लगा ली है, क्योंकि अगर आपने वैक्सीन लगा ली है इसका मतलब ये नहीं है कि आप खुला ऐसे ही घूम सकते हैं, आप प्रिकॉशन नहीं लेंगे। प्रिकॉशन लेना जरूरी आपके लिए तब भी है। और देखिए अभी साढ़े छह बजे का वक्त हो गया है, प्रधानमंत्री की मुख्यमंत्रियों के साथ भी बैठक भी शुरू हो चुकी है, उसको लेकर जो भी अपडेट होगा लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे और कोरोना को लेकर भी किस राज्य में क्या अपडेट है वो भी आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए Newz World India.